अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my channel. क्या हाल चाल है आप सबके? I hope कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और मेरी तबीयत जो है वो अब बिल्कुल ठीक हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच, आप सभी ने जो है वो मुझे बहुत सारी दुआएं दी और मेरे भाई को भी मुबारकबाद दी, तो उसका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। फ़िलहाल तो मैं यहाँ पर नाश्ते की तैयारी कर रही हूँ, लेकिन उससे पहले मुझे आपके साथ जो है वो अपने कपड़े शेयर करने हैं। तो Amoretu ब्रांड, जैसे कि मैंने लास्ट टाइम आपके साथ शेयर किया था, उन्होंने मुझे दोबारा से जो है वो कुछ कपड़े भेजे हैं और ये वाले कपड़े तो बहुत ही ज़्यादा मज़े के हैं। मैं जो हूँ अब इनकी शर्ट ज़्यादा पर्सनली पहनना पसंद करती हूँ क्योंकि मैं ऐसी बंदी हूँ कि मुझे हर चीज़ बहुत ज़्यादा चुभती है। लाइक मैं शिफॉन नहीं पहन सकती हूँ, मैं वुलन स्टफ़ नहीं पहन सकती हूँ क्योंकि मुझे एलर्जी हो जाती है और चीज़ें बहुत जल्दी चुभने लगती हैं। तो इनका जो कपड़ा है ना इतना ज़्यादा सॉफ्ट है ना, लाइक हाथ में पकड़ो तो ऐसा लगता है आपने मलाई पकड़ ली है और बहुत कंफर्टेबल है क्योंकि हमारे यहाँ इतनी ज़्यादा सर्दी नहीं होती है। तो जो इनकी टॉप्स वगैरह है ना वो हमारे वेदर के हिसाब से बेस्ट है, मतलब सर्दी और गर्मी दोनों में पहन सकते हैं। और इनके ब्रांड की मज़े की बात यह है कि जो चीज़ आपको फुल स्लीव्स में मिलेगी वैसे ही आपको हाफ स्लीव्स में मिल जाएगी, वैसे ही आपको स्लीवलेस मिल जाएगी। तो हर डिज़ाइन के इनके पास कपड़े हैं और आप लोग ज़रूर इनकी वेबसाइट को चेकआउट कर लीजिएगा क्योंकि ब्लेस्ड फ्राइडे की सेल जो है वो इन्होंने लगा दी है। मैं अभी आपको पहनकर भी दिखाती हूँ सारे कपड़े। जो मेरा फेवरेट है ना वो मुझे बहुत अच्छा लगा और आप लोग भी मुझे बताइएगा कि सबसे अच्छा आपको कौन सा वाला जो है वो टॉप लगा। तो यहाँ पर मैंने ग्रीन वाला पहन लिया है, ये फ्रंट ओपन बटन है और बलून स्टाइल इसकी स्लीव्स हैं। पिछली बार जो मैंने ऑर्डर किया था वो ब्राउन कलर का था और वो मैंने मीडियम साइज़ में ऑर्डर किया था और ये जो मैंने अभी पहना हुआ है ना ये स्मॉल साइज़ में है। दूसरा जो है ये मरून कलर का है। ये सारे कलर जो है वो मेरे फेवरेट हैं, मतलब एवरग्रीन कलर हैं, हर मौसम में चल जाते हैं। तो ये लॉन्ग शर्ट है, आप इसको ट्यूलिप शलवार के साथ भी पहन सकते हैं। साइड में इसकी एक स्लिट लगी हुई है छोटी सी और फिटिंग इसकी बहुत प्यारी है, लाइक मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर ये ड्रेस तो मेरा फेवरेट है, मतलब सारे कपड़ों में से ये मेरा फेवरेट है और सबके साथ जो मैंने स्कार्फ मैचिंग किए ये मैंने शीन से ऑर्डर किए थे और ये ड्रेस में पॉकेट भी है। तो मैं इन सब का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। सेल लगी हुई है अभी इनकी वेबसाइट पे और आप अमेज़ॉन से भी ऑर्डर कर सकते हैं और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आप लोगों को इनका जो स्टफ़ है वो बहुत अच्छा लगेगा। और मज़े की बात यह कि सी थ्रू भी नहीं है। नाश्ते की तरफ चलते हैं। तो अभी मैं बना रही हूँ मज़ेदार सा नाश्ता क्योंकि संडे है और मैंने सोचा कि इससे पहले कि अली मुझे हलवा पूरी खिलाने ले जाए, मैं क्यों ना घर पे ही जो है वो मज़ेदार सा अंडा प्याज का सालन बना लेती हूँ, मतलब अंडे वाली भुजिया बना लेती हूँ।
मेरी सास की स्पेशलिटी है, बहुत मज़े की बनती है। तो वही मैंने सोचा कि बना देती हूँ, क्योंकि अली को अब हर संडे उनका ऑफ होता है और उनको होता है कि चलो हलवा पूरी खाने चलते हैं, और मैं थक गई हूँ हलवा पूरी खा खा कर। और मतलब हलवा पूरी ठीक है, मुझे एक हद तक अच्छी लगती है, लेकिन एवरी संडे मैं नहीं खा सकती हूँ। तो आज फिर मैंने सोचा कि मैं इनको जो है वो अंडा प्याज का सालन खिला देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने प्याज ली थी मीडियम साइज़ की, उसको मैंने चॉप कर लिया था, हल्का सा सौटे किया। उसके बाद मैंने टमाटर दो चॉप करके डाल दिए, साथ ही मैंने एक हरी मिर्च डाल दी, उनको भून लिया अच्छे से और साथ ही मैं इसमें अंडे डाल दूँगी। इसके अंदर मैंने जो है वो कढ़ाई मसाला डाला है, इसमें नमक मिर्च कुछ भी नहीं जाता है, जस्ट कढ़ाई मसाला डालें या फिर कटाकट मसाला डाल दें, और अगर नमक की ज़रूरत हो तो थोड़ा सा नमक, बस। अब इसको अच्छे से भून लेना है। ट्रस्ट मी, आप इसको ट्राई करेंगे ना, आप दूसरे वाले जो ऑमलेट बनते हैं ना उसको भूल जाएंगे। मतलब डिफरेंट तरीके का ये अंडा बनता है, बड़ा मज़े का, मुझे बहुत अच्छा लगता है। कभी कभी जो है ना इस तरह के ब्रेकफास्ट करने चाहिए। मैं बीच में जो है वो जस्ट एग वाइट पे आ गई थी, लेकिन आज मैंने सोचा कि चलो कुछ डिफरेंट बनाते हैं और बैठ कर जो है वो अली के साथ नाश्ता करते हैं। काफ़ी टाइम हो गया है एक साथ बैठ कर जो है वो नाश्ता नहीं किया है, क्योंकि अक्सर ये होता है कि आजकल वो इतना ज़्यादा बिज़ी चल रहे हैं और मैं भी इतना ज़्यादा बिज़ी हूँ ना, क्योंकि हम लोग एक घंटा हो गए हैं पीछे, और जो रात है ना लिटरली पौने पाँच पे जो है वो हमारी रात हो जाती है, पाँच बजे मगरिब हो जाती है, और फिर काम जो है वो आपको पता है बच्चों के साथ तो ख़त्म ही नहीं होते हैं, पूरा दिन मेरा काम में गुजर जाता है, घर के बाहर के, और माशाल्लाह मेरे bhai ki shadi भी है तो उसकी तैयारियाँ, तो मैं साथ साथ जो है ना सारी चीज़ों को मैनेज कर रही हूँ। और बस दुआ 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 करिएगा कि मैं जो उसकी शादी में ज़रूर शिरकत कर लूँ। प्लान तो मैंने किया है और डॉक्टर से भी मुझे जो है वो ग्रीन फ्लैग मिल गया है जाने का, क्योंकि उनसे भी परमिशन लेनी ज़रूरी थी। तो यहाँ पर मैंने सोचा कि अली के लिए पराठा बना देती हूँ और अपने लिए जो है वो मैं ब्रेड वगैरह टोस्ट कर लेती हूँ। साथ में मुझे जो है वो लूर पाक का बटर मिल गया था और मैंने खूब सारा सा बटर जो है वो ब्रेड पे रखा, क्योंकि मैंने कहा संडे है तो चीट डे होना चाहिए ना, वैसे भी बहुत कम ही होता है जो इस तरह का ब्रेकफास्ट करती हूँ मैं। तो यहाँ पर हमारा मज़ेदार सा ब्रेकफास्ट रेडी हो गया है। साथ में मैंने अपने लिए कॉफ़ी बना ली थी और अली के लिए चाय, क्योंकि कॉफ़ी के वो इतने फ़ैन नहीं हैं तो चाय ही वो पीना पसंद करते हैं। तो हमारा नाश्ता रेडी हो चुका है, अब जल्दी से इसको मैं करती हूँ। उसके बाद आज का दिन मेरा बहुत बिज़ी गुजरेगा, वो सिर्फ मैंने मेरे लिए ही इंजॉय करना है, क्योंकि कल क्या हुआ, सैटरडे को अली जो है वो अपने दोस्तों के साथ डिनर पे चले गए थे और मैं ऑब्वियसली घर पे थी बच्चों के साथ, तो शायद उनको थोड़ा बहुत एहसास हुआ कि बच्चों को पूरा हफ्ता देख रही होती तो आज मैं इसको खुला छोड़ता हूँ और जहाँ जाना है जाए अपनी मर्ज़ी से। तो ये हस्बैंड एंड वाइफ की अंडरस्टैंडिंग होती है। लाइक like, uh, अगर तो आप अपने हस्बैंड के साथ बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट, नैगिंग वगैरह करेंगे तो ज़ाहिर उनको अच्छा नहीं लगेगा और वो किसी चीज़ की आपको फिर परमिशन नहीं देंगे। तो मेरे साथ भी पहले ऐसे ही होता था कि मुझे किसी चीज़ की जो है ना इतनी ज़्यादा इजाज़त नहीं मिलती थी, और लेकिन फिर मैंने जब उनको उनके हाल पे छोड़ दिया तो फिर अब मुझे भी आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों की इजाज़त मिल जाती है। मतलब अब मैं अकेली जाऊँगी, वो बच्चे देखेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली उनका एक दिन ऑफ़ होता है और मेरा कोई भी दिन ऑफ़ नहीं होता है। तो शायद you know मर्दों को एहसास करना चाहिए अपनी वाइफ का थोड़ा बहुत।
तो मैं जो हूँ बस आ गई, मैंने कहा मुझे इजाज़त मिल गई तो मैं क्यों ना जाऊँ बाहर और अपना जो है वो दिन स्पेंड करके आती हूँ। वैसे मुझे इतना कुछ ख़ास नहीं करना था, मुझे जाना था एच एन एम, क्योंकि मैंने ना ऑनलाइन चीज़ें ऑर्डर करी थी। अलाया के मैंने सैंडल्स ऑर्डर किए थे, तो सैंडल जो है वो बड़े साइज़ के आ गए थे। पता नहीं क्या है उसके पाँव का बारह नंबर जो है वो उसका बिल्कुल पूरा पूरा होता है और तेरह नंबर जो है वो थोड़ा सा उसको लूज़ होता है, तो पता नहीं उसका पाँव भी जो है ना बीच में ही फंसा <laughs> हुआ है। तो मैंने कहा चलो जाकर देख आती हूँ, अगर मुझे साइज़ मिल जाता है तो मैं ले आऊँगी। बाकी मुझे बच्चों की शर्ट्स वगैरह अच्छी मिल गई थी तो वो मैंने ले ली थी। अब आहिस्ता आहिस्ता मैं तैयारी जो है वो करके रख रही हूँ, क्योंकि थोड़ा थोड़ा टाइम निकालूंगी तो ही मेरी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह तैयारी कंप्लीट होगी। अभी वहाँ पर भी जब जाऊँगी तो खाली हाथ तो जाना अच्छा नहीं लगता है, कि सबके लिए कुछ ना कुछ लेकर जाना ज़रूरी होता है। तो अब मैं मॉल से डन हो चुकी हूँ। अब मेरा जो सेकंड स्टॉप है वो है पेडिक्योर। मैंने बहुत टाइम से पेडिक्योर नहीं कराया है, मुझे याद भी नहीं कि लास्ट टाइम कब कराया, आई थिंक छः सात महीने पहले ही कराया होगा। तो आज मैंने सोचा कि मैं अपने पाँव को सुकून देती हूँ, क्योंकि ट्वेंटी फोर सेवन मैं चलती रहती हूँ। मैं जो हूँ जब एक बार सुबह उठ जाऊँ ना तो फिर जब बिस्तर पे जाती हूँ तो वो रात को ही मैं लेटती हूँ, इसीलिए जो है ना मेरे व्लॉग्स भी थोड़े लेट हो जाते हैं। अगर मैं कोशिश भी करूँ ना कि यार देर तक उठ के बैठी रहूँ, अगर बच्चे सो गए हैं तो लिटरली मेरी आँख जो है वो लग ही जाती है और फिर मुझे टाइम बिल्कुल भी नहीं मिलता है कि मैं व्लॉग एडिट करूँ और उसके बाद अपलोड करूँ। फिर मैं कहती हूँ यार अपने आप को भी थोड़ा सा टाइम देना चाहिए ना, हम लोग इतना ज़्यादा बिज़ी हो गए हैं बच्चे होने के बाद। पहले तो जब मैं जॉब करती थी ना तो मैं आपको बता रही हूँ कि हर दो तीन हफ्ते बाद मैनीक्योर पेडिक्योर तो मैं करवाती ही थी। और जब बच्चे हो जाते हैं ना तो लाइफ बिज़ी हो जाती है और अपने आप को टाइम जो है वो बहुत हम कम देने लग जाते हैं, अपने आप को भूल जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, थोड़ा बहुत टाइम अपने लिए निकालना चाहिए। तो आज फाइनली मैंने अपने लिए टाइम निकाला और हस्बैंड से भी आराम से परमिशन मिल गई थी, तो मैं बार बार उनको कॉल भी करके मेक श्योर कर रही थी कि बच्चे क्या कर रहे हैं, तंग तो नहीं कर रहे। तो इस तरह से बैलेंस रखना चाहिए हस्बैंड एंड वाइफ को। तो हर किसी की लाइफ डिफरेंट होती है, किसी को आप किसी की लाइफ से कंपेयर नहीं कर सकते हैं। तो जब मैंने इंस्टाग्राम में स्टोरी डाली थी अपनी पेडिक्योर की, तो मुझे एक दो ऐसे मैसेजेस आए थे कि आपके हस्बैंड बहुत अच्छे हैं और ये वो। तो किसी को किसी की लाइफ के बारे में कुछ नहीं पता है, तो अपनी लाइफ को किसी दूसरे के लाइफ से कंपेयर भी नहीं करना चाहिए। तो मैं जस्ट इतना ही बोलूँगी, इससे ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगी। बाकी ये है कि जब मैं घर आई तो हमसे मिलने आई रीटा, मतलब मेरी दूसरी माँ बनी हुई है यहाँ पर, और मुझे और मेरे बच्चों को इससे बहुत बहुत ज़्यादा प्यार है। मतलब ये हमारे घर का एक फ़र्द ही समझ लें। तो इसके लिए फिर मैंने सुशी ऑर्डर किया और इनको सुशी बहुत अच्छा लगता है। मैंने कहा चलो मैं भी थोड़ा ट्राई कर लूँगी। और बीच में ना मुझे पता नहीं क्या हो गया था, मुझे सुशी की इतनी ज़्यादा क्रेविंग हो रही थी। अच्छा, मेरी बहन जब आई थी ना तो उसने एक बार मुझे सुशी ट्राई करा था, मैंने ज़िंदगी में कभी सुशी नहीं खाया और उसके साथ मैंने सुशी खाया और मैं फ़ैन हो गई सुशी की। मतलब मैं रॉ नहीं खाती हूँ, कुक्ड खाती हूँ, श्रिम्प वाला, बहुत मज़े का लगता है।
रीटा जो थी अब जा रही थी, मेरे बच्चों ने ना इसको मियाँ नाम दिया हुआ है। मियाँ मतलब अपना, मतलब वो इससे बहुत मोहब्बत करते हैं। खैर जब वो गई तो उसके बाद मैंने कहा कि बहुत घूम लिया और अब जो है वो डिनर की तैयारी कर लेते हैं। डिनर में मैं आज बहुत सिंपल सा बना रही हूँ। आज मैंने सब कुछ एक्चुअली मेरे हस्बैंड की पसंद का बनाया है, तो उनको ना आलू का सालन और खिचड़ी बहुत ज़्यादा पसंद है, बचपन से इनकी फेवरेट चीज़ है। तो मैंने कहा चलो आलू की जो भुजिया बनती है कढ़ाई टाइप का मैं बनाती हूँ वो, और साथ में मैंने थोड़ा सा स्टू बना लिया था चिकन का, और यहाँ पर मैं जो हूँ अब खिचड़ी की तैयारी कर रही हूँ। अच्छा, मुझे जो है वो इंस्टाग्राम में बहुत लोगों ने बोला था कि खिचड़ी की रेसिपी दें, क्योंकि मैं जो हूँ अपनी जो खाने की पोस्ट है ना वो लगाती रहती हूँ, तो उससे फिर देख कर बहुत सारे मैसेजेस आ जाते हैं कि आप रेसिपी दिया करें। और कुछ लोगों ने तो बोला पर्सनली अपना कुकिंग चैनल बना दें, तो मैं इसके बारे में भी फ्यूचर में सोचूंगी, अभी तो खैर नहीं। अच्छा, तो मैंने प्याज ब्राउन कर ली हाफ़, और यहाँ पे मैंने खूब सारा सा लहसुन ऐड कर दिया। अगर आपने कभी लहसुन नहीं डाला अपनी खिचड़ी में ज़्यादा सा, ज़रूर एक बार ट्राई करें, बहुत ज़्यादा मज़े का लगता है लहसुन। और इसको ना अच्छी तरह से ब्राउन कर लीजिएगा क्योंकि खुशबू आनी चाहिए खिचड़ी में लहसुन की। हल्का हल्का सा ये ब्राउन हो गया। अब इसके अंदर हमने साबुत गरम मसाला और हरी मिर्चें ऐड कर देनी है। और अगर तो आपके पास लाल वाली गोल मिर्चें हो ना तो वो भी ऐड कर दीजिएगा, मेरे पास फ़िलहाल नहीं थी तो मैंने एक्स्ट्रा ही हरी मिर्चें ऐड कर दी हैं। खिचड़ी जो है ना वो हमेशा ब्लेंड अच्छी नहीं लगती है, कभी आप डिफरेंट तरीके से बनाएंगे ना जिस तरह मैं बना रही हूँ तो आपको बहुत अच्छी लगेगी, क्योंकि खिचड़ी बनाने के भी ना बहुत सारे तरीके होते हैं और हर किसी का अपना अपना तरीका है। तो मेरा ये जो तरीका है तो सोचा आपके साथ शेयर करूँ। मसाला अच्छे से भुन गया और इसके अंदर अब मैं दाल और चावल जो मैंने सोक करके रखे हुए थे वो डालकर इसको मैं मसाले में भून लूँगी और साथ ही मैं नमक ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पर मैं टू टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से ऐड कर दीजिएगा। और जो मैंने साबुत गरम मसाला लिया था उसमें मैंने ज़ीरा लिया था हाफ़ टी स्पून, गोल वाली काली मिर्चें थीं, लौंग, बादियान का फूल, तेज़पात और साथ ही मैंने एक दो इलायची डाल दी थी और एक सिनेमन स्टिक। तो ये सारा मैंने साबुत गरम मसाला ऐड कर दिया था। अब अच्छे से मैंने इसको भूना ताकि जो खुशबू है वो सब चावलों में आ जाए। और अब मैं इसके अंदर नमक भी ऐड कर दूंगी। अच्छा, मैं इसको इंस्टेंट पॉट में बनाऊंगी तो मैं इसमें ज़्यादा पानी नहीं ऐड करूंगी, क्योंकि इंस्टेंट पॉट में आप कभी भी जो है वो एक्स्ट्रा पानी नहीं डालते हैं। तो मैंने इसमें एक कप के बराबर पानी डाल दिया था और अब मैं इसको इंस्टेंट पॉट में ट्रांसफ़र कर दूंगी और सेवन मिनट का टाइमर लगा कर रख दूंगी, तो ये हमारे खिचड़ी रेडी हो जाएगी। अगर तो आप पतीली में बना रहे हैं तो आप अपने हिसाब से पानी ऐड करिएगा और उसके बाद जब पानी ड्राई हो जाए तो आप दम दे दीजिएगा। खिचड़ी मेरी दम पे है और यहाँ पर मेरे आलू रेडी हो चुके हैं जो कि बहुत बहुत ज़्यादा मज़े के बने थे। इस वजह से मैंने हरी हरा धनिया डाल दिया गार्निश के लिए। और जो स्टू है वो तो मैंने पहले से ही रेडी कर दिया था। मैंने कहा एज अ साइड डिश बना लूँ, क्योंकि कभी कभी बच्चे होते हैं ना खिचड़ी नहीं खाते, आलू की सब्ज़ी नहीं खानी, नखरे करना, तो इसीलिए मैंने एक साइड में चिकन का स्टू भी बना लिया था।
साथ में मैंने बनाया है लहसुन का रायता, जो कि सिर्फ मैं ही खाने वाली हूँ। अगर तो आपने कोई आ, सालन नहीं बनाया ना खिचड़ी के साथ, तो जो लहसुन का रायता है ना और अचार, ये ही उसको जो है वो चार चांद लगा देगा। साथ में थोड़े बहुत पापड़ बनाए। और सर्दियों में इस टाइप के जो लंच होते हैं ना वो बहुत मज़े के होते हैं। लेकिन मैंने तो खैर डिनर के लिए बनाया था, लेकिन लंच में भी इस तरह की चीज़ें ना बहुत ज़्यादा मज़े की लगती हैं। आजकल ना मुझे इस तरह की चीज़ें खाने का बहुत दिल कर रहा है, लाइक मिक्स सब्ज़ी और कढ़ी वगैरह। तो मैं सोच रही हूँ नेक्स्ट में ना कढ़ी बना लूँगी, लेकिन इसके साथ जो नेक्स्ट व्लॉग आएगा ना उसमें मैंने आपके साथ दावत की जो रेसिपीज़ हैं वो शेयर करनी है। और बहुत सारी इंशाल्लाह फ्यूचर में व्लॉग्स आएंगे अच्छे अच्छे। तो मेरे चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो जल्दी से Subscribe कर लें। और आज मैं कुछ एक्स्ट्रा ही बोल रही हूँ क्योंकि इतने टाइम बाद <laughs> वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, तो मुझे जो भी समझ आ रहा है मैंने कहा चलो बातें करते रहते हैं। अच्छा, तो यहाँ पर अब हमारी मूवी नाइट स्टार्ट हो गई है। अच्छा, मेरे बच्चे अब क्या करते हैं, जब ये लोग साथ में होते हैं ना तो सारे जितने भी बिस्तर हैं ना स्टोर में, कंफर्टर्स और पिलोज़ वगैरह सब ला कर यहाँ पे बिछा देंगे फ्लोर पे और आराम से अपना जो है वो बिस्तर लगा कर लेट जाएंगे और टीवी देखेंगे। बचपन में हम लोग भी ऐसे ही किया करते थे, मामा जो हैं वो हम लोगों को टीवी लगा कर देती थी और साथ में वहीं पे हम लेट कर आराम से अपना टीवी एंजॉय करते थे। अभी हम यहाँ पर मूवी देख रहे हैं पिनोकियो, ये 2020 में आई है। मैंने जो है वो बचपन वाली भी देखी है, जो कि वो झूठ बोलता है तो उसकी नाक लंबी हो जाती है, वो वाली भी देखी है। तो इस बार मैं बच्चों के साथ न्यू वर्जन देख रही थी और मेरे बच्चे ना बहुत खामोशी से बैठकर ये मूवी एंजॉय कर रहे थे। मतलब ऐसा हो करना चाहिए, मतलब वीकेंड जब हो। और यहाँ पर तो बच्चों की अभी एक हफ़्ते की छुट्टियाँ चल रही हैं क्योंकि थैंक्सगिविंग की हॉलीडेज़ चल रही हैं, तो वो घर पर ही हैं, तो किसी ना किसी तरह इनको एंटरटेन करना ज़रूरी होता है। तो I hope कि आज का व्लॉग आप लोगों ने एंजॉय किया होगा और अगर अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिएगा। मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो Subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। अपना रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल, मुझे रखिएगा अपनी दुआ में याद। Thank you all so much for watching. Bye, अल्लाह हाफिज़।